हमारे साथ बात करने के लिए देश के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी। धर्मेंद्र जी, पहले NEET और फिर UGC-NET का एग्जाम, आपको लगता नहीं कि देश के लाखों बच्चे जो सालों तैयारी करते हैं, महीनों तैयारी करते हैं और उसके बाद एग्जाम के बाद इस तरह की परिस्थितियां उत्पन्न होती हैं, तो उनका विश्वास थोड़ा सा डगमगाया है?
देखिए, मैं इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना को, इस प्रकार की एक्सीडेंट को स्वीकार करता हूं। मैं भी उसके लिए जिम्मेवार हूं, क्योंकि मैं शिक्षा विभाग की दायित्व में हूं। ऐसे नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं आपको आपके माध्यम से देश के विद्यार्थियों को आश्वस्त करता हूं, उनकी मेहनत को, उनकी परिश्रम को हम व्यर्थ नहीं जाने देंगे। दो अलग-अलग विषय है, NEET और नेट यूजीसी। नेट यूजीसी में हमको जब भी प्रमाण मिला, जब भी सूचना मिली, कल दिन को तीन बजे सूचना हमको मिली, हमने दो चार घंटे में उसके ऊपर एक निर्णय कर लिया। NEET की दो प्रकार के विषय था, एक ग्रेस मार्क की इशू था, उसको भी कोर्ट की आदेश के हिसाब से समाधान कर लिया गया। एक पर्टिकुलर जगह की कुछ विसंगति ध्यान में आई है, उसको भी उसकी समस्या की अंत तक हम लोग पहुंच गए हैं। बिहार पुलिस ने डे वन से उस पर कार्रवाई शुरू किया है। उसको भारत सरकार के अधिकारी और बिहार की अधिकारी मिलके जल्द ही उसमें एक लॉजिकल एंड तक पहुंचेंगे। मैं आपकी माध्यम से देश की विद्यार्थियों को आश्वस्त करना चाहता हूं, भारत सरकार प्रतिबद्ध है पारदर्शिता के लिए, उनकी भविष्य की सुरक्षा के लिए। इसमें गड़बड़ी और बाधा डालने वाले कोई भी व्यक्ति हो, भारत सरकार उसके ऊपर सख्ती से पेश आएगी।
धर्मेंद्र जी, विपक्ष भी और आज तमाम छात्र संगठनों ने पूरे देश में प्रदर्शन किया और उनका सबका ये कहना है कि जब UGC-NET के साथ आपको जब गड़बड़ी की जानकारी मिली, आप उसे कैंसिल कर सकते हैं, तो फिर NEET की परीक्षा में गड़बड़ी की आशंका या गड़बड़ी की बातें सामने आई तो आप उसके साथ वही ट्रीटमेंट क्यों नहीं कर सकते?
देखिए, मैं फिर कहूंगा, जो तथ्य सामने आई है, NEET और नेट यूजीसी में एक मूलभूत अंतर है। ये इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीग्राम के माध्यम से इसकी पूरा क्वेश्चन आ गया था। NEET के मामले में मूल विषय था ग्रेस मार्क, एक प्रोसीजरियल एनोमलीज था। मूल विषय था। पांच दिन पहले तक आपके चैनल के माध्यम से मूल चैलेंज क्या था NEET की, मूल चर्चा थी ग्रेस मार्क, जिसको एक फिर एक प्रक्रिया में, पद्धति में डालते हुए उसको कुछ गड़बड़ी शुरू में किया गया था, उसको सुधारा गया। कोर्ट की निगरानी में, कोर्ट के आदेश से उसकी एक समाधान की रास्ता निकली। फिर एक जगह की कुछ विसंगति ध्यान में आई। देखिए, लाखों विद्यार्थी, मेधावी विद्यार्थी एक मेरिट लिस्ट में आए हैं, ग्रामीण पृष्ठभूमि के आए हैं, गरीब घर के बच्चे आए हैं, मध्यवर्गीय घर के बच्चे आए हैं, छोटे शहर के बच्चे आए हैं।
इन सारे बच्चों के भविष्य को ऐसे ही तो अनदेखा नहीं किया जा सकता है ना। उनकी भी तो दायित्व तो सरकार के साथ है, उनकी भी तो चिंता हमें है। और चीज़ों को, कोई भी चीज़ों को एक लॉजिकल एंड तक लेने में थोड़ा समय लग, लगता है। इसमें NEET और नेट के एक मूलभूत अंतर है।
सर, आपको क्या लगता है कहीं से भी अब तक कोई ऐसा इनपुट मिला है कि इस पूरे मसले पर NTA की भी कहीं कोई गलती है और NTA के कुछ लोग भी इसमें इन्वॉल्व हैं?
देखिए, मैं सारा विषय को एक इंटरनल इंक्वायरी चल भी रहा है और मैं आपको आश्वस्त करता हूं NTA को सुधारा जाएगा। सरकार एक रिफॉर्म कमेटी की भी योजना बना रही है। NTA की स्ट्रक्चर से लेके उनकी डाटा एनालिसिस तक की प्रक्रिया को एक नया रिकमेंडेशंस के साथ उनके सामने रखा जाएगा। एक्सपर्ट्स लोगों की कमेटी बनेगी, ये सारा विषय किया जाएगा। और अंत में मैं एक बात फिर कहूँ, कहना चाहूँगा आपके माध्यम से, हमारी प्रतिबद्धता देश की विद्यार्थियों के साथ है, देश की अभिभावकों के साथ है। NTA की कोई भी अधिकारी हो या कोई भी जिम्मेवार व्यक्ति हो, अगर उनको दोषी पाया गया, प्रथम दृष्टया सरकार के पास कुछ जानकारी है भी, ये सारा विषय किसी को हम बख्शेंगे नहीं।
कैसी जानकारी और ये कमेटी कब तक बन जाएगी?
कमेटी अलग विषय है, कार्यवाही अलग विषय है। कमेटी निश्चित रूप में बनेगी, जल्दी ही बनेगी, कार्यवाही भी जल्दी होगा।
लेकिन इन सब बीच में कांग्रेस के राहुल गांधी हैं, राहुल गांधी ने बड़ा तीखा हमला किया है सरकार की पूरी व्यवस्था पर सवाल खड़ा किया है और उनका कहना है कि जो शिक्षा संस्थान हैं, जो भी व्यवस्थाएं हैं, उनमें भारतीय जनता पार्टी और संघ के लोगों का कब्जा हो गया है और इसीलिए ये सारी गड़बड़ियां हो रही हैं।
देखिए, मैं तो भी तो भारतीय जनता पार्टी का हूँ, अभी अभी चुनाव खत्म हुए हैं, मैं राजनीतिक भाषा में आज उत्तर बिल्कुल नहीं देना चाहूँगा। मैं भारत सरकार के शिक्षा विभाग के दायित्व में हूँ। मेरे दायित्व भारत की लाखों विद्यार्थी जो विभिन्न परीक्षा में बैठे, वो भ्रम में, अफवाह में कोई उनको बरगलाना चाहे तो चाहे, मेरे दायित्व है उनके मन में विश्वास पैदा करना। सरकार आप ही के हैं, आप ही के साथ है, आपके लिए पारदर्शिता के साथ पद्धति लाएगी।
तो सर, सरकार वो कौन से कदम उठाएगी जिससे बच्चों में विश्वास पैदा हो? क्योंकि अभी बहुत सारे लाखों बच्चों से हमारे चैनल ने भी बहुत लोगों से बात की, उनके सब में एक असुरक्षा की भावना है। उनको लगता है कि उनका, उनकी जो सालों की या महीनों की जो मेहनत है वो व्यर्थ चली गई है। कहीं बहुत सारे जिनको जो बच्चे सेलेक्ट भी हो गए हैं, जैसे आपने कहा कि NEET और दोनों के, दोनों की जो नेचर है दोनों के अलग हैं, लेकिन NEET के भी बहुत सारे बच्चों के अंदर असमंजस की स्थिति कि कहीं उनकी परीक्षा रद्द ना हो जाए, वो सिलेक्ट हो गए हैं फिर से दोबारा एग्जाम देना, तो इन सब चीज़ों से कैसे निकलेगी सरकार, बच्चों में कैसे विश्वास कायम करें?
इसीलिए आपकी भी, आपकी भी मदद चाहिए। अफवाह और भ्रम हम कोई भी ना फैलाए, ये सबकी दायित्व है।
तो ये जो कमेटी आपने बताई सर, कमेटी कब तक गठित करेंगे?
शीघ्र हो जाएगी।
धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए। धर्मेंद्र प्रधान जी थे जो साफ तौर पे कह रहे हैं कि लाखों बच्चे देश के हैं, उन पे विश्वास पैदा करने के लिए सरकार कई कदम उठा रही है और जो भी दोषी होंगे उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। कैमरामैन सुरेंद्र के साथ नीरज पांडे, ABP NEWS, दिल्ली।